बिहार सक्षमता परिछा का जैसे से आवेदन समिट हो रहे हैं और अप्रूब्ड हो रहे हैं उसके बाद अड्मिट काड भी जारी किये जा रहे हैं। यदि आप आवेधन समिट कर दिये हैं और आपका आवेधन अप्रूब्ड हो चुका है तो 24 घंटे के अंदर में आप असानी से अद्मिट कार्ड को डाउनलूड कर सकते हैं। इस पोटल पर आने के लिए आपको bseb-sakchamtha.com पर आना होगा इसका लिंक वीडियो के डिस्रिप्सन में मुझूद है। आपके साँने यो और पोश्ट ओपन होगा। इसको ओपन कर लेना है। ओपन करते ही और नीचे जाने के बाद मियांग पर लिंक मिल जाता है अद्मिट का डाउनलूड का। यहां पर क्लिक खेर के बटन पर क्लिक करना है तो आपके साब में बिहार सक्षमता का पोटल ओपन हो जाएगा वेपसाइट पर आने के बाद यहां पर दिखे एक बटन दिखाई दे रहा है डाउन्लोड अड्मिट काड इसके पहले आप यहां से लोग इन करके फरम बारते थे और यहां से रेश्टेशन करते थे अधि आप रेश्टेशन नहीं किये हैं तो यह वीडियो जलूड देख लीजिए इसमें पूरी स्टेप बैस्टेप बते बताई गई हैं अड्मिट काड डाउन्लोड करने के लिए डाउन्लोड अड्मिट काड के बटन पर क्लिक कर देना है किलिक करते ही new tab में redirect हो जाता है यहां पर आपको application नंबर दर्ज करना है जो भी application नंबर है दर्ज करींगे और यहां पर date of birth करेंगे date of birth दर्ज करूड काड करने का मतलब यह हुआ कि आपको इस बर्थ, कैपचा और लोगिन पर किलिक करेंगे तो आपको विकल्प मिल जागा जहां से अड्मिट का डाउलोड कर सकते हैं यदि आपको डाउलोड करने में प्रबलम हो रही है तो एफेक की वहां पर दिया गया है इसको आप रीड आउट भी कर सकते हैं चलिए मैं आपको बतायाता हूं कि किस सिद्धि में आपको क्या करना है यहाँ पर पहला सवाल में बताया गया है हाँ डू आई डाउन्लोड माई अड्मिट काड यहाँ पर देखिए एंसर भी दिया गया है कहने का मतलब यह है कि admit card download करने के लिए संगठन की website पर जाना होगा यानि की link पर आना होगा इसके बाद में आप login page पर click करके download admit card यानि की इस पर click करके आप admit card download कर सकते हैं अगला question दिखें दूसरा में क्या कर रहा है What should I do if there is a lot of delay in assessing the page कहने का मतलब यहां पर यह है कि internet अधारित admit का download भी भीन परकारग पर निर्भर कर सकता है जैसे internet की speed बड़ी अविदक की संख्या पर भी निर्भर करता है admit का download के कोशिज करते हैं उस समय हो सकता है यादि आप admit का download करने में सक्षम नहीं हो पाते हैं तो 5 मिनट के अंतराल पर या 10 मिनट के अंतराल पर फिर से कोशिज कर सकते हैं तो आप download कर पाएंगे तीसरा कोचन यह आप बताया गया है और दू आप अप्लिकेसर नमबर एंड पासवर्ड कहा जा रहा है कि पंजिकारन के समय जेनेट किया गया पासवर्ड जेनम्ति थी आपको ddmmyy format में दर्ज करना है इसके बाद आप असानी से दर्ज कर सकते हैं और download भी कर सकते हैं अब चौथा कोशन है आपके login screen पर date of birth rejected हो जाता है जहां पर क्या कहा जा रहा है? देख लिजिए उमदवार को यह सुनुचित करना चाहिए कि जनम्तिती वही है कहने का मतलब यह है कि आप जो जनम्तिती दर्ज कर रहे हैं वो SAM होना चाहिए और आप ही क्या होना चाहिए जो उसने पंजिकारन के समय दी थी यानि कि आप जो पंजीकरन के समय दिये थे वही आपके पाजनमतिती होना चाहिए यदि आपको एक कीन नहीं है तो आप अपना print out application के देख सकते हैं जिसके बाद आप login कर पाएंगे अगला पचवा कोचन कर रहा है I am unable to login screen display the login field message यदि आपको message login फिल का रहा है तो इसका मतलब देखिए क्या का रहा है इसके बाद आप login करके आसानी सब्सक्राइब कर पाएंगे इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो समिद कोई भी सवाल हो सुझा हो तो comment box में ज़रू ठोक देजिएगा धन्यवाद कर दो